Hello guys, this is Vinay और आप देख रहे हैं PiFi Learning. तो लास्ट लेक्चर्स के अंदर आपने नोडल एनालिसिस से रिलेटेड कुछ Numericals आपके देखे। अब हम यहाँ पे उसी डिस्कशन को आपका आगे बढ़ाएँगे, बट पहले आपका डिस्कस करेंगे यहाँ पे sourcetransformation, ठीक है, कि एक सोर्स यानी कि वोल्टेज सोर्स को कैसे करंट सोर्स के अंदर आपका चेंज किया जाता है या फिर करंट सोर्स को किस तरीके से वोल्टेज सोर्स के अंदर आपका चेंज किया जाता है। तो नेक्स्ट इज, इसी के अंदर है आपका नोडल एनालिसिस में, दैट इज sourcetransformation, ठीक है, कि सोर्स को कैसे क्या किया जाए, ट्रांसफॉर्म किया जाए, ठीक है, sourcetransformation. So next is sourcetransformation. तो देखिए sourcetransformation के अंदर आपका क्या होता है एक्चुअल में, यहाँ पे आपने जैसे वोल्टेज सोर्स आपका पढ़ा होगा, वोल्टेज सोर्स आपका क्या होता है, जैसे प्रैक्टिकल अगर हम बात करें प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स की, तो यहाँ पे प्रैक्टिकल के बारे में बात करेंगे, आइडियल के बारे में नहीं। तो ये आपका प्रैक्टिकल मान लीजिए एक सोर्स है आपका, ठीक है, कौन सा सोर्स है आपका, वोल्टेज सोर्स है, यानी कि इसको हम किस तरीके से आपका समझ ट्रीट कर सकते हैं, दिस इज वी और इसका कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस है आर। तो इसको हम समझ सकते हैं जैसे आपका डीसी, ये डीसी है आपका सोर्स है, तो जैसे आपका डीसी, अ, जनरेटर आपका होता है, तो ये ज-, जो भी आपका जनरेटर रहेगा वहां पे आपका क्या रहेगा, कुछ ना कुछ कोयल्स आपकी होती हैं, और कोयल्स का क्या रहेगा, कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस भी रहेगा, ठीक है। तो रेजिस्टेंस का मतलब यहां से आपने इसको क्या, अ, यहाँ पे रिप्रेजेंट किया, रेजिस्टेंस से आपने इसको रिप्रेजेंट कर दिया है। अब इसको यानी कि ये आपका क्या है, this is practical voltage source, practical और कौन सा सोर्स है, इंडिपेंडेंट वाला, ठीक है, practical independent, independent voltage source, ठीक है, वोल्टेज सोर्स। इसको हम किसके अंदर आपका कन्वर्ट कर सकते हैं, इसके अंदर इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं प्रैक्टिकल इंडिपेंडेंट करंट सोर्स में, ठीक है। तो यहां से आपका इसको हम किसके अंदर आपका कन्वर्ट कर सकते हैं भाई, इसको हम चेंज कर सकते हैं ऐसे, ठीक है, इस तरीके से भाई, जहां से आपका करंट आपका यहां से एंटर करेगा तो यहां से इस तरीके से आपका, तो जहां से एंटर, अ, लीव करेगा वहां पे पॉजिटिव, और जहां से आपका यहां पे आपका क्या हो जाएगा, नेगेटिव आपका आएगा। और ये जो आपका रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस आपका आ जाएगा यहां पे, ठीक है, ये रेजिस्टेंस आपका सेम रेजिस्टेंस यहां पे आ जाएगा। तो इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं इसमें। अब आई की जो आपकी वैल्यू रहेगी ये आपकी क्या होगी, I it is equal to, हम इसको लिख सकते हैं V divided by are. यहां से ये आपका वी है, डिवाइडेड बाई आर करेंगे तो आपके पास, आपके पास में क्या आ जाएगा, करंट सोर्स आपका आ जाएगा, और करंट का आपका इतनी वैल्यू रहेगी। और इसको आपका बोलेंगे प्रैक्टिकल इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट, ठीक है, इंडिपेंडेंट है आपका ये, और ये आपका कौन सा सोर्स है, this is current source. Same हम इसके अंदर आपका उल्टा भी कर सकते हैं। उल्टा का मतलब आपका क्या हुआ, जैसे अगर आपका मान लीजिए कहीं पे आपका गिवन है सर्किट के अंदर कि आपका कोई भी सोर्स है यहाँ पे ऐसे, ठीक है, ये आपका सोर्स हो गया, इट इज, ये आपका इसका क्या हो गया, रेजिस्टेंस, ये आपका करंट है आपका आई।
तो यहाँ से इसको हम किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं, इसको हम वोल्टेज सोर्स के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे आपका, इसको हम इस तरीके से भाई सेम आपका जैसे यहाँ पे है, इस रेजिस्टेंस को यहाँ पे ले आएँगे, ठीक है, और यहाँ पे आपका एक वोल्टेज सोर्स आपका इंडिकेट करेंगे प्लस और माइनस के साथ में, क्योंकि जहाँ से आपका लीव करेगा वहाँ पे आपका क्या आएगा प्लस, और यहाँ पे आपका क्या आएगा माइनस। तो यहाँ पे आपका इसको हम इस तरीके से क्या कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसका रेजिस्टेंस आपका रहेगा आर, और यहाँ पे जो वोल्टेज आपका रहेगा V it is equal to क्या रहेगा आपका I into are, ठीक है, आई यहाँ से और आर आपका यहाँ से। तो इस तरीके से हम इसको क्या कर सकते हैं आपका कन्वर्ट कर सकते हैं एक दूसरे के अंदर। इसी को हम बोलते हैं क्या, sourcetransformation, ठीक है, sourcetransformation. अब आगे आपका सवाल ये आता है कि क्या हम सिर्फ इंडिपेंडेंट वाले को ही कन्वर्ट कर सकते हैं, डिपेंडेंट वाले को नहीं कर सकते? तो ये आपका इसका जवाब क्या होगा, यस, हम कर सकते हैं इंडिपेंडेंट वाले को भी और आपका डिपेंडेंट वाले को भी। यानी कि आपका क्या हुआ, यहाँ से हम इसको ऐसे भी कन्वर्ट कर सकते हैं भाई, मान लीजिए यहाँ पे आपका ऐसे सोर्स गिवन है, ये आपका है सोर्स, ठीक है, इट इज लाइक दिस, ठीक है, यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस है। यहाँ पे आपका कोई भी मैग्नीट्यूड है, से this it depends on V, ये वी आपका कहीं भी हो सकता है किसी भी सर्किट के अंदर, डिपेंडेंट का तो आपका ये रहता है, और ये आपका क्या रहेगा, आर आपका रहेगा। मान लीजिए आर आपका है आर, आ, आ, तो यहाँ से इसको हम किसके अंदर आपका ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, इसको हम ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं करंट सोर्स के अंदर। किस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है। आ, तो यहाँ से जो आई आपका रहेगा इसका आपका this is equal to V divided by R, ठीक है। इसको भी हम क्या कर सकते, सॉरी, और यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका पैरेलल के अंदर आपका आ जाएगा, ठीक है, this is are. तो सेम आपका जैसे आपने इसको कन्वर्ट किया है वैसे ही हम डिपेंडेंट वाले को भी क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। सिमिलरली अगर आपका इस तरीके से गिवन है, अगर आपका इस तरीके से गिवन है कोई भी करंट सोर्स, ठीक है, और यहाँ पे इसका रेजिस्टेंस है, ये भी आपका डिपेंडेंट है, दिस इज करंट आई, तो यहाँ से इसको हम किसमें ट्रांसफॉर्म करेंगे, इसको हम ट्रांसफॉर्म करेंगे भाई ऐसे, दिस इज प्लस माइनस के साथ में, और ये जो रेजिस्टेंस है ये आपका सीरीज में आ जाएगा ऐसे, दिस इज आर, और यहाँ से V it is equal to क्या हो जाएगा, आई इंटू आर। तो हम इसको आपस में क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट आपका कर सकते हैं। ये आपके कौन से सोर्स हैं, ये दोनों आपके डिपेंडेंट हैं, these are dependent, ठीक है, ये डिपेंडेंट के केस में है और ये आपका इंडिपेंडेंट के केस में है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया sourcetransformation के बारे में। अब हम इसी से रिलेटेड कुछ आपके Numericals भी देखेंगे इसी लेक्चर के अंदर। यहाँ इस क्वेश्चन के अंदर <clears throat> वैसे तो हम इसको डायरेक्ट कर सकते हैं आपका नोडल से, भाई आपके दो हैं यहाँ पे, एक ये वाला नोड है और एक आपका ये वाला नोड है, लेकिन फिर नोड के अंदर आपका क्या होता है, दो इक्वेशन आपकी बनेंगी, फिर उन दोनों इक्वेशन को आपको सोल्व आउट करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे आपका क्या लगाते हैं, sourcetransformation आपका लगा लेते हैं इस क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या बताना है, करंट बताना है किसके अक्रॉस, 5 ओम रजिस्टर के अक्रॉस। तो कैसे करेंगे अब हम इसको, सबसे पहले हमें क्या करना है, sourcetransformation आपका यूज करना है, और sourcetransformation यूज करके ये जो आपको नजर आ रहा है, एक आपका ये वाला करंट सोर्स और एक आपका ये वाला करंट सोर्स, इन दोनों को हम किसमें कन्वर्ट कर लेंगे आपका, इन दोनों को हम वोल्टेज सोर्स के अंदर आपका कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ से आपका क्या आएगा, पहले देखिए यहाँ से, क्योंकि यहाँ पे नीचे की तरफ है तो यहाँ पे आपका जो सोर्स बनेगा वो आपका इस तरीके से बनेगा। नीचे की तरफ आपका सिंबल है तो जहाँ से आपका निकलेगा वहाँ पे पॉजिटिव और यहाँ पे आपका क्या रहेगा, नेगेटिव आपका रहेगा। और मैंने आपको बताया था वोल्टेज आपकी कैसे कैलकुलेट की जाती है, V it is equal to I into R. तो यहाँ पे आपका इसका आ, कितना है, टू है आपका, और इसका कितना है आपका, वन ओम का है, ठीक है। तो आपका कितना वोल्टेज हो जाएगा, V it is equal to two into one, this is equal to two volt. तो ये टू वोल्ट आपका हो गया। <clears throat> और ये जो आपका वन ओम का है इसको हम सीरीज में ले आते हैं, तो इसको हम ले आएँगे यहाँ पे सीरीज में, ठीक है। ये आपका किसमें हो गया, सीरीज के अंदर आपका आ गया, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया इससे पहले sourcetransformation कैसे करते हैं। फिर आपका यहाँ पे आपका लगाएँगे कौन सा, आपका फाइव ओम का है, ठीक है। ये तो आपका हो गया इन टर्मिनल्स के बाद में, यहाँ पे आपका क्या है, फाइव ओम का है। अब इसके बाद में आपका क्या है, नेक्स्ट आपका यहाँ पे फाइव एम्पियर का है आपका, और ये आपका टू ओम का है। तो फाइव इंटू टू आपका यहाँ पे, क्योंकि यहाँ से आपका क्या कर रहा है, यहाँ से आपका लीव कर रहा है, तो जहाँ से आपका लीव करेगा यहाँ पे प्लस और यहाँ पे माइनस, तो यहाँ पे प्लस और यहाँ पे क्या रहेगा, माइनस, और माइनस इसको हम यहाँ पे कनेक्ट करेंगे, और जो रेजिस्टेंस है ये आपका कहाँ पे आ जाएगा, ये आपका सीरीज के अंदर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका रेजिस्टेंस आएगा कितना, टू ओम का रेजिस्टेंस, ठीक है। अब <clears throat> ये बिल्कुल सिंपल आपका नेटवर्क हो गया, नोडल एनालिसिस आपकी खत्म हो गई यहाँ से। और अब हम इसके अंदर मैश लगाएँगे, उससे पहले आपकी वोल्टेज देख लेते हैं यहाँ पे कितनी रहेगी, V it is equal to कितना आपका I into are, यानी कि इस बार इसका रेजिस्टेंस फाइव है, इसका कितना है टू ओम का, सॉरी इसका करंट आपका फाइव है और ये आपका कितना है टू है। तो यहाँ पे आपका करेंगे five into two, this is equal to ten volt, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे क्या अप्लाई करना है, यहाँ पे अब हमें लूप एनालिसिस से हम इसको डायरेक्ट निकाल सकते हैं। कैसे भाई, टोटल जो रेजिस्टेंस है सीरीज के अंदर क्या हो जाता है आपका, ऐड हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से आपका कैसे करेंगे, मान लीजिए करंट आपका आई है और यही करंट आपका फाइव ओम के अक्रॉस भी है, ठीक है। आपको इसमें चेंज करने की जरूरत नहीं, जो यहाँ पे आएगा वही आपका बाद में भी रहेगा, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पे आपका कितना आएगा, एक ही इक्वेशन से आपका सोल्व हो जाएगा, यहाँ पे दो इक्वेशन आपको नहीं लगानी पड़ेंगी। तो माइनस का टेन प्लस का टू आई प्लस का फाइव आई प्लस का वन इंटू आई, फिर उसके बाद में आपका क्या है, माइनस का two, this is equal to zero. तो ये आपका eight I this is equal to twelve and I it is equal to three by two, three by two that is equal to one point five ampere. आपका कितना करंट फ्लो करेगा यहाँ से, वन पॉइंट फाइव एम्पियर का करंट फ्लो करेगा, ठीक है। तो जब हम इस टाइप से आपका अप्लाई करते हैं तो आपको नोडल लगाने के लिए या दो इक्वेशन आपकी नहीं बनेंगी, यहाँ से आपका डायरेक्ट आ जाएगा। तो और ये जो है आपका sourcetransformation बहुत सारे Numericals के अंदर आपकी हेल्प करेगा जब हम आपका एग्जाम के अंदर बैठते हैं तब, ठीक है। तो ये आपका इस क्वेश्चन के अंदर था। अब देखते हैं आपका इसी से रिलेटेड नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन के अंदर आपका देखिए एक सर्किट आपका गिवन है और आपको बतानी है कि इसके अक्रॉस आपकी वोल्टेज क्या होगी। यहाँ पे वी आपको निकालनी है, वी आपकी क्या है।
तो देखो इसको हम कैसे करेंगे, सेम वही आपका प्रोसीजर है कि इसको हम देखो जहाँ पे आपका निकालना है उसको हम नहीं छेड़ेंगे, बाकी को हम क्या करेंगे, इस सोर्स को आपका कन्वर्ट कर लेंगे किसमें, करंट सोर्स के अंदर। तो सबसे पहले जब हम इसको कन्वर्ट, कन्वर्ट करेंगे करंट सोर्स के अंदर, तो करंट सोर्स का आपका मैग्नीट्यूड क्या रहेगा, I it is equal to V by R. और यहाँ पे वी आपका कितना है, टू वोल्ट है, रेजिस्टेंस आपका कितना है इसका, टू ओम का है। तो यहाँ से I it is equal to V by R करके आपका कितना आ जाएगा, I it is equal to V by R, यानी कि two divided by two, so this is equal to one ampere. ये आपका सोर्स कितने एम्पियर का रहेगा, वन एम्पियर का आपका सोर्स आपका आ जाएगा। और ये जो रेजिस्टेंस आपका सीरीज में लगा हुआ था, अब ये किसमें आ जाएगा आपका, पैरेलल के अंदर, ठीक है। ये किसमें आ जाएगा आपका, पैरेलल के अंदर, यानी कि यहाँ पे आपका कितना आ जाएगा, टू ओम, और यहाँ पे भी आपका कितना आ जाएगा, टू ओम, ठीक है। दोनों आपके किसमें है, पैरेलल के अंदर है, ठीक है। और यहाँ से आपका कितना है, this is one ohm, ये आपका कितना है भाई, वन ओम का है। एंड this is, ये आपका अगला आपका कितना ओम का है, फाइव ओम का है। और यहाँ पे आपका बच गया क्या, यहाँ पे आपका बच गया है टू एम्पियर का सोर्स। इसको हम नहीं छेड़ेंगे जो आपका अननोन है, ठीक है। बाकी के साथ में चाहे आप कोई भी मॉडिफिकेशन कीजिए। तो अब यहाँ से क्योंकि ये भी दो ओम है और ये भी दो ओम है आपका, ठीक है, दोनों आपके टू टू ओम्स के हैं, तो इसका मतलब दोनों पैरेलल में है। और जब भी दो सेम रेजिस्टेंस पैरेलल के अंदर होते हैं तो उनका क्या हो जाता है, हाफ आपका आ जाता है। तो यहाँ से आपका कितना आएगा, अब इससे बाद में आपका दोबारा सर्किट बनाएँगे, तो यहाँ से वन एम्पियर का है ये आपका, और यहाँ पे आपका कितना हो गया, this is one ohm, ये आपका वापस कितना हो गया, वन ओम का आपका हो गया, ठीक है। यहाँ पे भी आपका कितना है, this is also one ohm का है। और यहाँ पे आपका कितना है, this is five ohm, और यहाँ से आपका क्या है, this is your current source of two ampere, ठीक है। तो अब फिर से आपका इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे, किसके अंदर आपका कन्वर्ट करेंगे इसको हम, इसको फिर से आपका वोल्टेज सोर्स के अंदर ले जाएँगे, ठीक है। तो वोल्टेज सोर्स के अंदर जब हम इसको लेके जाएँगे तो यहाँ से आपका क्या आ जाएगा, देखो यहाँ से आपका आ जाएगा, ये आपका वोल्टेज सोर्स बनेगा प्लस और माइनस के साथ में V it is equal to I into R. तो आई आपका कितना है, वन एम्पियर है, रेजिस्टेंस कितना है, वन ओम का है, तो यहाँ से आपका वोल्टेज कितना आएगा, वन वोल्ट का आपका वोल्टेज आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका कितना होगा भाई, यहाँ से वन आपका सीरीज में आ जाएगा इसमें, ठीक है, यहाँ पे सीरीज में है तो ये आपका सीरीज के अंदर आपका आ जाएगा वापस। So this is one ohm. अब यहाँ से ये आपका कितना है, this is also of one ohm, और ये आपका कितने का है, this is of five ohm, ये आपका कितने ओम का है, फाइव ओम का है। And what is this, this is your current source of two ampere. यहाँ पे आपका करंट सोर्स अब आपका कितना बचा, टू एम्पियर का आपका करंट सोर्स बच गया है। तो अब आपका, क्योंकि आपके पहले दो नोड थे, ठीक है, आपने इसको कन्वर्ट कर लिया किसमें, सिर्फ एक नोड आपका छोड़ा, और वो कौन सा छोड़ा आपने, यहाँ पे, ठीक है। अब हम क्यों ना इसको क्या करते हैं, आपका ग्राउंड कर दें। यहाँ से आपको वोल्टेज निकालनी है तो वोल्टेज जो फाइव ओम के अक्रॉस होगी वही आपकी इसके अक्रॉस होगी, क्योंकि पैरेलल में वोल्टेजेस क्या रहती है आपकी, सेम रहती है। मान लीजिए वोल्टेज है आपकी वी, क्योंकि ये जो वोल्टेज आपकी वी होगी यही वोल्टेज आपकी यहाँ पे भी आ जाएगी, क्योंकि पैरेलल में वोल्टेज क्या रहती है, सेम आपकी रहती है, ठीक है। अब इसके अंदर आपका अप्लाई कर दीजिए कौन सी एनालिसिस, नोडल एनालिसिस, ठीक है। ऐसा करने के बाद में हुआ क्या है आपका एक्चुअल में, एक नोड आपका खत्म हो गया। देखो पहले आप पे कितने नोड थे, एक तो आपका ये वाला नोड था और एक आपका ये वाला नोड था। अगर हम यहाँ से इसको क्या कर देते, ग्राउंड कर देते, ठीक है, तब आपका दो नोड बचते। अब यहाँ पे आपके कितने नोड बचे हैं, यहाँ पे सिर्फ आपका इसको सोल्व करने के बाद में एक नोड बचा है। और जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आपको वैसे ही अंदाजा हो जाएगा, जैसे आपको ये करने की जरूरत नहीं है, या यहाँ से 2 वोल्ट और 2 ओम का है आपका, तो इसको हम डायरेक्ट समझ सकते हैं भाई 1 एम्पियर का आपका करंट है, I it is equal to V by R. ये 2 इसके 2 के पैरेलल में आ गया तो आपका 1 ओम हो गया। फिर से इसको हमने इसको कन्वर्ट कर लिया तो डायरेक्ट हम यहाँ से ये वाला डायग्राम बना सकते हैं। Once you have practised very much about this, जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी बहुत ज्यादा तब हम इसको डायरेक्टली कर सकते हैं इसमें, ठीक है। तो, अ, यहाँ से अब आपका क्या बचा, देखो यहाँ से आपका लगाइए v minus one divided by two, ठीक है, यहाँ से v minus one minus का जीरो डिवाइडेड बाई आपका क्या हो जाएगा टू, वन ओम और वन ओम दोनों आपके सीरीज में है, ऐड हो जाएंगे, plus v divided by v minus zero है आपका, तो माइनस जीरो लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ से डिवाइडेड बाई आपका क्या लिखेंगे फाइव, और फिर आपका क्या है ये इनकमिंग करंट है that is of two, it is equal to zero. बहुत ही आसान आपकी इक्वेशन बची। टेन से आपका मल्टीप्लाई करवा दीजिए पूरी इक्वेशन को, तो यहां से आपका क्या आएगा five V minus five plus, uh, two V, uh, minus, और ये आपका कितना हो जाएगा, uh, टू इंटू टेन ट्वेंटी आपका, this is equal to zero. तो यहां से आपका twenty five, seven V it is equal to twenty five and V it is equal to आपका कितना हो जाएगा twenty five divided by seven volt. तो ये आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे आंसर आपका आ जाएगा। तो sourcetransformation करने के बाद में आपका जो रिजल्ट आपका आता है वो बहुत ही आसान हो जाता है, कैलकुलेशन आपकी कॉम्प्लेक्स नहीं होती, ठीक है। तो ये आपका sourcetransformation का कंसेप्ट आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा आपका Numericals के अंदर। अब हम आपका देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को पहले तो हम आपका आ, आ, करते हैं आपका किसके थ्रू, आपका नोडल एनालिसिस से, फिर इसको हम करेंगे sourcetransformation से, ठीक है। तो यहाँ पे आपके कितने नोड नजर आ रहे हैं, दो नोड हैं आपके, एक तो ये वाला नोड है आपका और एक ये वाला नोड है, क्योंकि सारे इनके बीच में, सभी के बीच में आपका कोई भी रेजिस्टेंस नहीं है इसके, इस इन पॉइंट्स के बाद में। तो इसका मतलब सभी आपके क्या है, सिंगल नोड है, और इस सिंगल नोड को हम क्या कर देंगे यहाँ से ग्राउंड आपका कर देंगे, ठीक है। आपका क्या करेंगे यहाँ से ग्राउंड आपका करेंगे। अब यहाँ से मान लीजिए यहाँ पे वोल्टेज है आपकी वी, ठीक है, तो पहले आपका नोडल एनालिसिस लगाएंगे, फिर उसके बाद में हम इसको सोल्व करेंगे sourcetransformation से। तो यहां से आपका क्या आ जाएगा, पहले नोडल एनालिसिस से, यूजिंग नोडल एनालिसिस, यहाँ पे आपका क्या है यूजिंग नोडल एनालिसिस, ठीक है, यूजिंग नोडल एनालिसिस, ठीक है। तब आपका पहले क्या आएगा यूजिंग नोडल एनालिसिस, तो, तो यहां से सबसे पहले V minus fifty, V minus fifty divided by five, ये तो आपका हो गया इस ब्रांच का। यहां से आपका सीधा करंट गिवन है माइनस का टेन, फिर आपका यहाँ पे क्या है plus V divided by two, फिर आपका यहाँ पे क्या गिवन है plus V minus ten divided by three, ठीक है। तो it is equal to zero, ये आपका एक इक्वेशन बनेगी, एक ही आपका अननोन है, तुरंत आपका सोल्व हो जाएगा। यहां से आपको मल्टीप्लाई किसके साथ में करनी है, इसको थर्टी के साथ में, five into two ten, ten into three thirty, तो तीनों का एलसीएम आपका कितना आएगा थर्टी आपका आएगा, कुछ भी कॉमन है नहीं आपका। तो यहां से थर्टी के साथ में जब मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां से आपका क्या बनेगा thirty V minus, sorry ये आपका बनेगा six V. So this is six V, six V minus, ठीक है, six V minus fifty into six three hundred, ठीक है, थ्री हंड्रेड माइनस का यहाँ से आपका क्या हो जाएगा थर्टी इंटू थ्री और सॉरी थर्टी इंटू टेन, तो ये आपका सीधा ही आपका क्या देगा, that is also three hundred, ठीक है, प्लस we fifteen we आप यहाँ पे आ जाएगा जब थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस यहाँ पे आपका क्या बचेगा टेन we minus का hundred, this is equal to zero. ये आपका किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर। तो ये आपका टोटल आपका आपका आ गया this is equal to seven hundred, और यहाँ से फिफ्टीन और सिक्स ट्वेंटी वन और टेन आपका कितना हो गया थर्टी वन we. तो वी की वैल्यू कितनी हो जाएगी seven hundred divided by thirty one volt. इतनी आपकी क्या रहेगी, नोड वोल्टेज रहेगी, ठीक है। अब हम इसको अप्लाई करते हैं आपका किससे, sourcetransformation से भी आपका करके देख लेते हैं इस क्वेश्चन को कि क्या आपका आंसर सेम आ रहा है कि नहीं। अच्छा, पहले तो आपको निकालना था करंट, सॉरी यहाँ से इसके थ्रू आपको क्या निकालना है, करंट आपका निकालना है। तो करंट आपका ये कौन सा है, this is the current, ये आपका करंट है किसके थ्रू आपका 50 वोल्ट के थ्रू आपका करंट है, ठीक है। तो यहाँ से इसको अप्लाई कीजिए, यहाँ पे आपका क्या आएगा seven hundred divided by thirty one minus का फिफ्टी डिवाइडेड बाई आपका कितना है, फाइव है आपका, ठीक है। तो यहाँ से इसका एलसीएम लेंगे थर्टी वन इंटू फाइव और thirty one into fifty, thirty one into fifty, तो कितना आपका आएगा यहाँ से, यहाँ से आपका आएगा one fifty five. So this is equal to seven hundred minus thirty one into five कितना होता है आपका, तो इसका सीधा सीधा तरीका है तीन सौ दस आपका इसका इंटू टेन मल्टीप्लायर होगा, और तीन सौ दस का हाफ कितना होता है one fifty into two three hundred, तो वन फिफ्टी फाइव आपका आ जाएगा। तो यहाँ से आपका आएगा पंद्रह सौ पचास डिवाइडेड बाई इकतीस इंटू पाँच, ठीक है। तो यहाँ से जब हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका माइनस के अंदर आएगा, माइनस का मतलब ये डिलीवर कर रहा है आपका करंट को। तो यहाँ से 700 माइनस this, तो ये आपका 850 बचेगा, माइनस का 850 डिवाइडेड बाई 31 इंटू फाइव, ठीक है। अब ये आपकी क्या है, this is the current, और किस डायरेक्शन के अंदर आपका फ्लो कर रहा है, ये आपका फ्लो कर रहा है इस डायरेक्शन के अंदर, ठीक है। तो अब ये तो था आपका किससे, नॉर्मल आपका नोडल एनालिसिस है, इसको सोल्व करके आप देख सकते हो कितना करंट आपका आ रहा है। अब हम इसको करते हैं किससे, sourcetransformation से, कि sourcetransformation से आपका क्या होगा। तो यहाँ से देखिए सबसे पहले हम किसको कन्वर्ट करेंगे, आ, यहाँ पे आपका 50 और 5 आपका गिवन है, इसको कन्वर्ट कर लेते हैं हम, ठीक है। ऐसे भी बीच में भी हम क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से आपका क्या आएगा, देखो यहाँ से आपने किया this is 5 ओम, ये आपका क्या है 5 ओम का है, ये आपका कितना का है, this is of 50 volt, ये sourcetransformation से है। और यहाँ से सॉरी ये तो आपका गिवन है, sourcetransformation से अब आपका क्या आएगा, यहाँ से 10 एम्पियर है और ये आपका कितना है 2 है आपका। तो V it is equal to I into R, तो यहाँ से रेजिस्टेंस आपका सीरीज में आ जाएगा, ये वाला जो पैरेलल में था वो कहाँ पे आ जाएगा, वोल्टेज सोर्स जब हम बना रहे हैं तो इसके सीरीज में आ जाएगा। और यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, this is of 20 volt, ये आपका कितने वोल्ट का है, 20 वोल्ट का है। और यहाँ से आपका क्या आएगा, this is of 3 ohm, और ये आपका कितना है, ये आपका है प्लस माइनस टेन वोल्ट का है आपका, ठीक है। तो ये आपका सिंपल आपका नेटवर्क बच गया अब, ठीक है। अब हम इसको ग्राउंड करके आपका सोल्व करने की कोशिश करते हैं क्या आपका आंसर सही आएगा कि नहीं। तो ये आपका क्या हो गया, this is we.
तो अब देखो यहाँ से फिर से वही आपकी equation V minus fifty divided by five plus V minus twenty divided by two plus V minus ten divided by three, this is equal to zero. ठीक है, ये आपका किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर। एलसीएम यहाँ पे भी आपका क्या रहेगा, थ्री थर्टी आपका रहेगा। ठीक है, तो थर्टी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर से वही six V minus three hundred plus यहाँ पे फिफ्टीन वी माइनस, और ये आपका किससे मल्टीप्लाई होगा, फिफ्टीन से मल्टीप्लाई होगा, तो ये भी आपका कितना हो जाएगा थ्री हंड्रेड प्लस यहाँ पे आपका आएगा टेन वी माइनस का हंड्रेड। ठीक है, this is equal to zero. तो कितना हो गया आपका six plus fifteen plus ten, आपका कितना हो गया thirty one V, this is equal to seven hundred. ये V it is equal to seven hundred divided by thirty one, और यहाँ से भी आपका आंसर क्या रहे, क्या था आपका, यही था, और यहाँ से भी आपका आंसर क्या है, सेम है। ठीक है, तो sourcetransformation हम इस तरीके से भी कर सकते हैं जब आपका क्या हो बीच में आपका आ जाए, जैसे अभी आपका बीच में आया, यहाँ से एक टर्मिनल इस साइड निकल रहा है, एक टर्मिनल इस साइड, ऐसे ही यहाँ पे है, तो इसको भी हम क्या कर सकते हैं, sourcetransformation प्रोवाइड कर सकते हैं। ठीक है, तो आपका, आपके मन में अगर ये डाउट है कि भाई स्टार्टिंग और एंडिंग में आपका डाउट कर सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जहां पे आपको नजर आए कि भाई हाँ हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं ताकि आपका सर्किट क्या हो जाए, सिंपल हो जाए, तो वहां पे हम अप्लाई कर सकते हैं, आपका आंसर इनकरेक्ट नहीं आएगा। ठीक है, तो ये इस क्वेश्चन के अंदर था। अब डिस्कस करते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन के अंदर आपका देखिए क्या है, if all the resistances are one ohm each, यानी कि जितने भी गिवन रेजिस्टेंस हैं R one it is equal to R two, it is equal to R three, this is equal to R four, this is equal to R five and this is equal to R six, this is equal to one ohm. ये सारे के सारे आपके कितने हैं, वन ओम के आपके गिवन है। ठीक है, फिर आगे आपका क्या है, all the voltage source have a magnitude of one volt each, यानी कि जितने भी वोल्टेज सोर्स आपको नजर आ रहे हैं तीनों, E one, E to और E three, E one it is equal to E two, it is equal to E three, this is equal to one volt, ये आपको गिवन है। ठीक है, आपको यहाँ पे निकालने हैं लूप करंट्स आपके क्या होंगे, यानी कि इस बार आपको लूप एनालिसिस से इसको सोल्व करना है। ठीक है, तो यहाँ से मान लीजिए भाई यहाँ से आपका ये लूप करंट है, ठीक है, यहाँ से आपका ये वाला लूप करंट है, this current is I one, this current is I two, और यहाँ से आपका ये वाला करंट है, this current is I three. ठीक है, तो आपको I one, I to और I three की वैल्यू यहाँ पे निकाल के बतानी है कि क्या होगी, I one, I to और I three आपका क्या रहेगा। ठीक है, I one, I to और I three आपके क्या रहेंगे। तो यहां से इस टाइप का क्वेश्चन आपका अक्सर पूछा जाता है, कई एग्जाम्स के अंदर पूछ लिया जाता है, जो मैंने अभी आपको बताया है। ठीक है, इसके अंदर आपका वैसे मैं आपको बताऊंगा, पहले हम लूप करंट की इसकी लूप इक्वेशन आपकी बना लेते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि यहाँ पे क्या करंट आपका आएगा, डायरेक्ट हम कैसे निकाल सकते हैं इस टाइप के क्वेश्चंस में। ठीक है, तो देखिए यहाँ से सबसे पहले हम लूप फर्स्ट के अंदर आपका चलते हैं। In loop first, in loop first, first loop के अंदर आपका क्या आएगा, तो देखो फर्स्ट लूप के अंदर यहां से आपका स्टार्टिंग करेंगे, माइनस का ई वन आपका आएगा, माइनस का ई वन Plus I one into R one, ठीक है, यहाँ से I one into R one, फिर उसके बाद में यहाँ से करंट आपका नीचे जाएगा, आर फोर है आपका, तो ये वाला करंट आपका I one नीचे की तरफ जा रहा है, I three आपका ऊपर की तरफ आ रहा है, तो इसको हम कैसे करेंगे, प्लस I one minus का I three into R four, ठीक है, इंटू आपका क्या हो जाएगा आर फोर, फिर यहाँ से इस तरफ बेंड करेंगे तो आई टू आपका अपोजिट में है तो आर फाइव आपका मिलेगा, प्लस आपका क्या होगा I one minus का आई टू, और यहाँ पे आपका क्या है R five, this is equal to zero, ठीक है। तो ये आपकी पहली इक्वेशन है, इसको सोल्व आउट करके लिखते हैं भाई, ये आपका कितना है वन है आपका, यहाँ से आर वन की वैल्यू वन है, आर फोर की वैल्यू वन है, आर आई, आर फाइव की वैल्यू भी कितनी है वन है। तो पहली इक्वेशन से क्या मिलेगा, एक दो और तीन, three I one, three I one और माइनस का आई टू माइनस का I three, this is equal to one. ये आपका फर्स्ट से आपका आएगा, ठीक है, ये आपका किससे आ गया है फर्स्ट से। नेक्स्ट आपका क्या आएगा, from loop second, in loop second, in loop second, second loop के अंदर आपका क्या आएगा, तो सेकंड लूप के अंदर भी सिमिलर ऐसी ही आपकी इक्वेशन आएगी, बस आई टू जो है आपका वो थ्री टाइम्स हो जाएगा। देखिए कैसे, यहां से माइनस का ई टू सबसे पहले स्टार्ट करेंगे, माइनस का ई टू से प्लस नेक्स्ट आपका क्या हो जाएगा आई टू are to है, plus I two into R two है आपका, प्लस नेक्स्ट आपका क्या है आर फाइव आपका मिला, आर फाइव में करंट आपका आई टू इस तरफ जा रहा है, I one opposite में आ रहा है, और क्योंकि हम लूप सेकंड के अंदर हैं इस बार, तो यहां से हम क्या करेंगे इस बार I two minus I one और इनटू रेजिस्टेंस आपका कौन सा है आर फाइव है आपका, ठीक है। फिर उसके बाद में आपका आर सिक्स के पास में मुड़े, तो यहां से प्लस का आपका क्या हो जाएगा नेक्स्ट आपका प्लस का आर सिक्स, आर सिक्स का हम कैसे लिख सकते हैं, आई टू आपका यहां से जा रहा है, I three opposite में आ रहा है, तो आई, आई टू माइनस का I three into R six, this is equal to zero. और इसको जब हम सोल्व आउट करेंगे तो इस बार ई टू आपका दूसरी तरफ आएगा, कितना आपका वन है आपका, are to की भी वन, वन, वन वैल्यू है, आर फाइव की भी वन वैल्यू है और आर सिक्स की भी आपकी वन वैल्यू है। तो इसी टर्म्स की इक्वेशन में कैसे लिखेंगे इसको, यहां से माइनस का I one लिखेंगे, माइनस का I one, यहां से जो आपकी इक्वेशन निकल के आएगी I one minus का, सॉरी प्लस का आपका, फिर आपका आई टू लिखना है, तो यहाँ पे I two one two three, तो थ्री टाइम्स इस बार क्या हो जाएगा आई टू, और फिर माइनस का आपका क्या है I three, this is equal to one है आपका। तो ये आपकी कौन सी इक्वेशन आ जाएगी, सेकंड आपकी इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है। अब इन लूप थर्ड, अब की बार आपका कौन सा लूप है, in loop third, third loop के अंदर, तो थर्ड लूप के अंदर भी ऐसी इक्वेशन आएगी, मैं आपको पहले बता देता हूं, प्लस का थ्री I three आएगा, ये दोनों माइनस हो जाएंगे, आप लगा के भी देख सकते हो। यहां से माइनस का ई थ्री आपका आएगा, माइनस का ई थ्री प्लस नेक्स्ट आपका क्या है, नेक्स्ट आपका है आर थ्री, तो यहां से हम इसको लिखेंगे I three into R three plus next आपका क्या है, क्योंकि ये करंट आपका इस तरफ जा रहा है, आई टू अपोजिट में आ रहा है, और इस बार हम लूप किसके अंदर है आपका, थर्ड के अंदर है, थर्ड लूप के अंदर एनालिसिस कर रहे हैं। तो यहां से आपका क्या लिखेंगे, प्लस आपका क्या है आर सिक्स है आपका, तो I three minus का I two into R six, ठीक है। फिर उसके बाद में आपका यहां से आर फोर, आर फोर आपको दिखा, तो प्लस इस बार आपका क्या होगा, I three आपका अपोजिट में यहाँ से जा रहा है, I one आपका इसके अपोज कर रहा है, तो यहाँ से इसको हम लिखेंगे I three minus का I one into R four, this is equal to zero, ठीक है। तो इस बार इस इक्वेशन को कैसे लिखेंगे, फिर से आप सभी का मैग्नीट्यूड वन है क्योंकि, तो ये आपका E three it is equal to क्या हो जाएगा, ये इस तरफ आएगा तो आपका वन हो जाएगा, और यहाँ से माइनस का I one है तो इसको हम लिखेंगे माइनस का I one, फिर आपका क्या है माइनस का आई टू है क्योंकि बाकी सभी की वैल्यू आपकी कितनी है वन वन है, और I three की वैल्यू कितनी है प्लस का थ्री इंटू I three, ठीक है। तो ये आपकी थर्ड इक्वेशन आपकी आ जाएगी, ठीक है। तो अब देखिए इन इक्वेशंस को या तो हम डायरेक्ट कैल्सी के अंदर पुट करें तो आपकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, और अदरवाइज हम एक क्रैमर्स रूल आपका होता है जो मैट्रिक्स के अंदर आपका यूज करते हैं, मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट के अंदर, वहाँ से अगर हम देखें तो ये तीनों इक्वेशन कुछ सिमेट्रिक टाइप की इक्वेशन है। कैसे भाई, यहाँ पे इसका जो आपका कंपोनेंट है ये आपका थ्री है, फिर आपका आई टू का कितना है, इसको हम इस टाइप से लिख सकते हैं भाई three minus one minus one, फिर माइनस वन ये थ्री, फिर माइनस वन, फिर माइनस वन माइनस वन, और यहाँ पे आपका क्या है थ्री है, ठीक है। इस टाइप से आपकी इक्वेशन है। तो इस टाइप की जो आपकी ये आपकी जो मैट्रिक्स आपकी आई है, इसको बोलते हैं सिमेट्रिक मैट्रिक्स, ठीक है, सिमेट्रिक, इसको क्या बोलते हैं सिमेट्रिक, ठीक है। तो क्योंकि आपकी यहाँ पे सिमेट्री है, ठीक है, और सिमेट्री की वजह से जो आपका करंट फ्लो कर रहा है, देखो आप देखो हर एक जगह आपका वन वन ओम का रेजिस्टेंस है, <clears throat> तो क्योंकि यहाँ पे सिमेट्री आपकी है तो सिमेट्री फॉर्मेशन की वजह से क्या होगा आपका, यहाँ से हम इसको कह सकते हैं भाई, यहाँ से जो करंट आपका जाएगा this is this E one it E two it is equal to this, तो E two it is equal to कितना हो जाएगा आपका, sorry I two it is equal to E two by R two, I I into R two भी कर सकते हैं। तो यहाँ से I it is equal to this by this, तो यहाँ से आपका करंट कितना आएगा वन एम्पियर। तो यहाँ पे जितने भी आपके करंट आएंगे I one it is equal to I two it is equal to I three, this is equal to one ampere, ठीक है। आप सोल्व करके भी देख सकते हैं इन तीनों इक्वेशन को, तो आपके करंट की वैल्यू जो रहेगी वो आपकी क्या रहेगी, इक्वल रहेगी, ठीक है। आप इसको डायरेक्ट कैल्सी के अंदर पुट करके देख लीजिए, आपका डायरेक्ट आपका क्या आएगा, रिजल्ट आपका आ जाएगा, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ से एक चीज तो आपकी ये नोट कर, कर लीजिएगा कि जब भी इस टाइप का कोई क्वेश्चन आता है और जहां पे सेम रेजिस्टेंस आप पे गिवन हो, सारे इक्वल रेजिस्टेंस हैं, वोल्टेज भी आपकी लगभग उतनी है जितना आपका रेजिस्टेंस है, तो हमेशा आपका जो करंट हम निकालेंगे वो आपका कितना रहेगा, that is one ampere. और अगर आपका मिसमैच भी करता है, कुछ डाटा आपका मिसमैच कर जाता है, जैसे यहाँ पे फाइव फाइव फॉर्म के आपके यहाँ पे रहते, ठीक है, और जो वोल्टेज सोर्स आपका रहता है this is four volt का, तो आपका कितना हो जाता है फोर बाई फाइव, सभी करंट आपके कितने हो जाएंगे फोर बाई फाइव के आपके आ जाएंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके, ये क्वेश्चन और ये डायरेक्ट रिजल्ट आप याद रखिएगा, ठीक है। अब हम देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि आपकी जो टेन ओम रजिस्टर है, यानी कि ये वाली, इसके अक्रॉस आपका कितना पावर लॉस होगा, ठीक है, कितना आपका क्या होगा पावर लॉस। तो देखो इस क्वेश्चन को भी करने के आपके कई तरीके हो सकते हैं, ये जरूरी नहीं है कि आपका जो मैं तरीका आपको बताऊं आप उसी तरीके से कीजिए, आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दो, दो आपकी चीजें नजर आ रही हैं, कौन कौन सी, एक तो स्टार कनेक्शन, ठीक है, एक तो स्टार, देखो स्टार आपका कैसे बन रहा है, यहां से यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से, तीन पॉइंट है आपके। यानी कि हम इसको ऐसे समझ सकते हैं भाई, ये आपका क्या है, this is eight ohm, ये आपका एट ओम का है, this is three ohm, यहाँ पे आपका क्या है, थ्री ओम का है, और ये आपका कितने का है, this is of five ohm, ठीक है। इस तरीके से हम इसको क्या समझ सकते हैं, स्टार कनेक्शन से आपका कर सकते हैं। तो स्टार को हम किसमें कन्वर्ट करते हैं पहले, डेल्टा के अंदर, ठीक है। तो यहाँ से एक रेजिस्टेंस आपका ये हो जाएगा, this is first resistance, this is second resistance and this is third resistance, ठीक है। ये आपका कौन सा रेजिस्टेंस है, थर्ड रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो अब यहाँ से देखो, जो आपका ये वाला रेजिस्टेंस है, यानी कि इसको मान लीजिए आर वन है, this is are to है एंड this is are three है आपका, ठीक है। तो यहाँ से <clears throat> are one की जो आपकी वैल्यू आएगी, R one it is equal to, R one it is equal to, R one आपका कहाँ कहाँ पे कनेक्ट है, एट और थ्री के साथ में कनेक्ट है, तो eight plus three plus eight into three divided by opposite branch that is five. तो यहाँ से कितना आ जाएगा आपका, eleven plus twenty four divided by five, ठीक है, eleven plus twenty four divided by five. इसको सोल्व करेंगे बाद में कैलसी से, ठीक है, या फिर आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हो। लगभग कितना आएगा आपका ये, फाइव फोर पॉइंट एट आपका आएगा, तो this is equal to fifteen point eight, ठीक है, ये आपका कितना हो जाएगा fifteen point eight. Similarly what is resistance R two, R two आपका क्या आएगा, ये वाला resistance, this is eight plus five thirteen plus eight into five forty divided by, और ये आपका कितना है three plus forty divided by three. तो यहाँ से आपका कितना हो जाएगा thirteen into three, thirteen point three three आपका यहाँ से आएगा, थर्टीन यहाँ पे है तो इसको हम लिख सकते हैं twenty six point three three ohm, ठीक है। फिर आपका क्या हो जाएगा, that is R three, R three आपका क्या हो जाएगा यहाँ से five plus three eight, five into three eighteen, sorry fifteen divided by eight. तो यहाँ से आपका सेकंड आपका क्या आएगा, five plus three eight plus fifteen divided by eight, तो ये आपका तीसरा रेजिस्टेंस आपका आ जाएगा। यहाँ से आपका कितना आएगा भाई, फिफ्टीन डिवाइडेड बाई एट जब हम करेंगे तो आ, आपका आएगा one point eight and seven, one point eight seven, so this is nine point eight seven ohm, ठीक है, लगभग इतना आपका आएगा। तो ये आपका हो गया आर थ्री। अब देखो ये पॉइंट्स के अंदर आपका आ गया। अगर हम इसको स्टार डेल्टा ट्रांसफॉर्मेशन से करेंगे तो आपका जो क्वेश्चन है, जो आपका जिस टाइप से आपका न्यूमेरिकल आपका आएगा, वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स सिचुएशन के अंदर आपका चला जाएगा, यानी कि आपके कई सारी आपकी इक्वेशन लगानी पड़ेंगी। अब देखिए जैसे हम इसको स्टार से डेल्टा में कन्वर्ट करते हैं तो आपको मैंने बताया यहाँ से आपका ऐसे ऐसे आपका रेजिस्टेंस आएगा। अब इस रेजिस्टेंस को कैसे कनेक्ट करें वो भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से आपका पहले इसी को हम स्टार डेल्टा वाले को हम क्लियर कर लेते हैं, फिर उसके बाद में सेकंड मेथड आपका देखेंगे। तो यहाँ से आपका क्या है, this is ten ohm, ये आपका ऊपर वाला कितना है भाई, टेन ओम का है, ठीक है, ये आपका कितने ओम का है, टेन ओम का है। अब यहाँ से क्योंकि देखो ये आपका मान लीजिए ए पॉइंट है, this is B, this is C and this is D. तो ए इसको बीच वाले को आपने बताया बी है आपका, ठीक है, और यहाँ से बी और सी के बीच में आपका थ्री ओम है, तो ये this is सी है, और बी से डी के बीच में आपका ये है, तो इसको बोलेंगे डी, ठीक है। इस तरीके से आपको करना है, यानी कि ए और सी के बीच में, यानी इन दोनों के बीच में आपका कौन सा रेजिस्टेंस है, आर वन है। तो यहाँ से हम करेंगे बैटरी के पैरेलल में आपका रेजिस्टेंस लगा देंगे कौन सा, आर वन, जिसकी वैल्यू है 15.8 ओम, ठीक है, this is 15.8 ओम। ये आपका कितना ओम का है, 15.8 ओम का है। फिर उसके बाद में आपका क्या होगा, आ, जो बी और सी के बीच में है, सॉरी सी और डी के बीच में आपका एक रेजिस्टेंस आ गया, that is are three, यानी कि टू के पैरेलल में भी आपका एक रेजिस्टेंस लगा। यहाँ से हम लगा सकते हैं भाई टू के पैरेलल में एक रेजिस्टेंस लगा, ठीक है, कौन सा रेजिस्टेंस लगा, टू के पैरेलल में सी और डी के बीच वाला, यानी कि आर थ्री आपका रेजिस्टेंस यहाँ पे आ गया। और आर थ्री की वैल्यू कितनी है, nine point eight seven. So this is two ohm and this is nine point eight seven ohm, ठीक है, ये दूसरा आपका हो गया। फिर उसके बाद में ए और डी के बीच में भी आपका है that is are to, यानी कि एक रेजिस्टेंस आपका यहाँ पे भी है, ठीक है। ये आपका सिंपल आपका सर्किट हो जाएगा। यहाँ पे आपका कितना है, are to आपका, are to की वैल्यू आपके पास में है that is twenty six point three three ohm, ठीक है, twenty six point three three ohm. और ये आपका कितना हो गया, this is of ten ohm. अब देखो, चाहे तो हम बोले भाई ये इसके पैरेलल में है, वैसे ही आपका टेन ओम भी पैरेलल में है, तो ये दोनों आप किसमें हो गए, पैरेलल के अंदर आपके आ गए हैं। तो इनका अब हम क्या निकालेंगे, पैरेलल कॉम्बिनेशन, यानी कि ten into twenty six point three three divided by ten plus twenty six point three three, ठीक है। तो ये आपका लगभग देगा two sixty three point three three divided by thirty six point three three, ठीक है। इतना आपका क्या हो जाएगा, इतना इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन आपका आ जाएगा, ठीक है। अब एक चीज और आती है आपके एग्जाम के अंदर, चलिए यहाँ पे आपका कंसेप्ट आ गया तो मैं आपको यहीं बता देता हूं। अगर आपका वोल्टेज सोर्स के पैरेलल में कुछ भी हो, वोल्टेज सोर्स के पैरेलल में आपका कुछ भी हो, ठीक है, जैसे यहाँ पे आपका ये वोल्टेज सोर्स है 15 वोल्ट का, इसके पैरेलल में आपने रेजिस्टेंस लगा दिया है, ठीक है, तो पैरेलल में आपका कुछ भी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वोल्टेज पैरेलल में क्या रहती है, सेम रहती है। तो इसको जब हम टेक्निकल लैंग्वेज के अंदर आपका देखते हैं तो इसको ऐसे पढ़ते हैं, uh, if any element is in parallel with, if any element is in parallel with a voltage source, it will be redundant, यानी कि वो खत्म हो जाता है वहाँ से, हम उसको हटा भी सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपका नोट करके लिख लीजिएगा इन पॉइंट्स को, if any element, if any element in parallel with, in parallel with, with voltage source, in parallel with voltage source, ठीक है, it will be, ये आपका क्या हो जाता है, it will be redundant, it will be redundant, ये आपका खत्म हो जाता है, ठीक है। और अगर हम इसका दूसरा आपका बोले करंट सोर्स के बारे में, तो करंट सोर्स के सीरीज में कुछ भी होगा तो वहाँ पे करंट आपका सेम रहेगा सीरीज में, ठीक है। तो अगर आपका करंट सोर्स के साथ में कुछ भी आ जाए तो हम उसको भी क्या कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं, अगर उसकी आवश्यकता नहीं है तो, ठीक है। तो यहाँ से नेक्स्ट आपका क्या करेंगे, if any element, if any element in series with, अगर आपका कोई भी एलिमेंट कहाँ पे आ जाए, सीरीज में आ जाए, किसके साथ में, with current source, in series with current source, ठीक है, तब आपका क्या होगा, it will be redundant, ये भी आपका क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, it will be redundant, ठीक है। तो ये आपका था। अब यहाँ से इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन आपने निकाला, तो अब यहाँ से मान लीजिए इनका पैरेलल कॉम्बिनेशन कोई भी निकला एक्स, अभी कैलकुलेटर के अंदर मैं आपको कैलकुलेट करके बता सकता हूँ या फिर आप अपना खुद से भी कर सकते हो, इसको देख सकते हो। तो यहाँ से मान लीजिए एक्स आ गया आपका, तो यहाँ से सर्किट जो आपका बचेगा वो आपका क्या होगा, यहाँ से, यहाँ से आपका बचेगा भाई एक्स, ठीक है। चलिए 10 को बाद में ले लेंगे, अभी जरूरी नहीं क्योंकि आपको 10 ओम के थ्रू आपका करंट निकालेंगे, फिर उसके बाद में आपका निकाल देंगे बाद में, पहले इसको आपका सिंपल कर लेते हैं। तो यहाँ से हम इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं भाई, 15 वोल्ट। ये आपका कितने वोल्ट का है, 15 वोल्ट। पैरेलल में लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि लूप लगाएँगे तो यहाँ पे 15 वोल्ट है, इसका करंट आपका यहीं पे फ्लो करके रह जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद में आपका क्या है, 2 और 9.87 भी है आपका, तो 2.97 का आपका पैरेलल कॉम्बिनेशन कितना हो गया, मान लीजिए वाई, ठीक है। अब यहाँ पे आपका सिंपल सर्किट बचा है, है ना। तो इस सर्किट के हिसाब से हम इसको क्या कर सकते हैं, आपका सिंपल आपका लूप एनालिसिस लगा के इसको सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। ये तो आपका हो गया पहला तरीका। अच्छा, एक चीज और है आपकी, यहाँ पे जब हम आपने इसको और इसको पैरेलल में ले लिया है तो कुछ करंट आपका ऐसा भी होगा जो इसके बीच में सर्कुलेट करेगा यहाँ से आपका, ठीक है। अब इसकी जरूरत पड़ेगी आपको, कैसे जरूरत पड़ेगी, मान लीजिए आपने करंट को आपका यहाँ से बताया भाई ये करंट आपका है, मान लीजिए यहाँ पे आपने उसको लगा के रखा है, अभी अभी आपने उसको क्या किया, लगा के रखा है, तो वहाँ पे हम डायरेक्ट भी करंट निकाल सकते हैं भाई करंट आपका कितना है, ठीक है। उस करंट को आपका यहाँ से बता सकते हैं भाई, मान लीजिए आपका करंट जो है आपने लूप इक्वेशन ऐसे लगाई है, ठीक है, तो ये वाला जो करंट होगा यहाँ से आपका ऐसे फ्लो करेगा, तो दोनों करंट आपके क्योंकि सेम है, दोनों करंट आपके क्या है, सेम है, ठीक है। तो वैसे तो हमें इसकी जरूरत पड़ेगी नहीं क्योंकि 15 वोल्ट का है, ठीक है। तो यहाँ से हम इसको कैसे लिखेंगे, डायरेक्ट इक्वेशन माइनस फिफ्टीन, ठीक है। तो यहाँ से इस करंट की जरूरत नहीं पड़ी, इस वजह से आपने क्या किया, इसको यहाँ से रिप्लेस कर दिया इस ब्रांच को। जैसे मैंने आपको बताया इस करंट की जरूरत ही नहीं पड़ेगी तो हमने क्या कर दिया, इसको रिप्लेस कर दिया है, ठीक है। तो जैसे हम इसको हटाएँगे तो सिंपल आपका सेट सर्किट आपका बचेगा और करने में भी बहुत ही आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो इसीलिए मैंने आपको बताया था जितने भी आपकी transformation, source transformation, delta star transformation, ये आपकी नेटवर्क को क्या बना देती है, आसान बना देती हैं। तो यहाँ से आपका आएगा माइनस का fifteen S plus I into X plus Y, ठीक है, this is equal to zero. और क्योंकि एक्स और वाई की वैल्यू हम पहले से ही निकाल चुके होंगे, भाई ये आपका एक्स है, यहाँ से इसका पैरेलल कॉम्बिनेशन और इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन आपने क्या बताया, वाई है आपका। तो एक्स और वाई की वैल्यू आपने निकाल चुके हो, तो आई की वैल्यू यहाँ से आपकी डायरेक्ट आ जाएगी 15 divided by X plus Y, ठीक है। यहाँ से एक्स और वाई की वैल्यू पुट कर दीजिए, आपके पास में डायरेक्ट क्या हो जाएगा, आंसर आपका आ जाएगा। ये तो था आपका फर्स्ट मेथड। सेकंड मेथड आपका क्या आता है भाई, यहाँ पे इसके अंदर या तो आप नोडल लगाओ या फिर आप कौन से एनालिसिस लगा लीजिए, लूप एनालिसिस। कैसे भाई, मान लीजिए आपने इस टर्मिनल को क्या कर दिया, ग्राउंड कर दिया, तो एक, दो और तीन आपके बचे, तीन आपके नोड बचे हैं, तीनों नोड के हिसाब से आप अपनी इक्वेशन बना लीजिए और इसको आपका सोल्व आउट कर लीजिए, ठीक है। दूसरा मेथड है आपका ये वाला, अब और आप चेक कीजिएगा आपका आंसर क्या आना चाहिए, यहाँ से सेम आना चाहिए। और जो थर्ड आपका मेथड है, थर्ड मेथड आपका क्या कहता है, थर्ड मेथड आपका ये बताता है कि हम लूप एनालिसिस से भी कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको तीन लूप यहाँ पे इक्वेशन आपकी बनानी पड़ेंगी। फर्स्ट लूप, ठीक है, किसी भी डायरेक्शन मान लीजिए सेकंड लूप, ठीक है, और यहाँ से आपका थर्ड लूप, तो तीन लूप आपके आएँगे, फिर हम उसको सोल्व करेंगे तीनों इक्वेशन को। तो इससे बेटर यही है कि आप स्टार डेल्टा में जाइए, डायरेक्ट आपका कीजिए और आपका आंसर आ जाएगा, क्योंकि जब तक आप तीन इक्वेशन सोल्व करके इसको लिखोगे तब तक आपका यहाँ से भी आपका आंसर निकल चुका होगा। तो हम स्टार डेल्टा से भी कर सकते हैं इसको, नोडल एनालिसिस से भी कर सकते हैं और साथ-साथ आपका लूप एनालिसिस से भी कर सकते हैं, ठीक है। और जो करंट आपका आएगा, जैसे आपने इससे में किया है एक्स को फिर से आपका रीड्रॉ कर दीजिए, जो भी करंट आपका आया है इसको रीड्रॉ करके ऐसे लिख दीजिए, दिस इज टेन ओम, ठीक है, और यहाँ पे आपका क्या है, दिस इज, ये आपका कितना था 26.33 ओम था, और यहाँ से आपका कितना है भाई 15 वोल्ट है, और साथ में आपका क्या है दिस इज वाई, ठीक है। इस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। और जो भी आपका करंट आएगा इस नेटवर्क का, जो भी करंट आएगा उसको हम एक और रूल होता है जिसको नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आपका पढ़ेंगे, उसको बोलते हैं आपका करंट डिवाइडर रूल, ठीक है। कौन सा रूल आपका होता है, करंट डिवाइडर रूल। और उस करंट डिवाइडर रूल से हम 10 ओम के क्रॉस आपका क्या निकाल सकते हैं, करंट आपका निकाल सकते हैं। और जब आपका करंट यहाँ से आ जाएगा तो हम करेंगे P it is equal to I square into R. आप क्या करेंगे, P it is equal to I square into R, और वहाँ से आपका निकल के आएगा क्या, what is the power loss in this resistance, ठीक है। तो अब मैं कैलसी लेके आपको इसकी सारी इक्वेशन आपकी बता देता हूँ, लास्ट में आपका फाइनल आंसर क्या आएगा। एक्स की जो आपकी वैल्यू आएगी ये आपकी आएगी 7.248 ओम, ठीक है। इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन आपका कितना है, 7.248 ओम, ठीक है। नेक्स्ट आपका इसकी कितनी वैल्यू आएगी, इसकी वैल्यू आपकी आएगी two into nine point eight seven, nine point eight seven divided by eleven point eight seven, ठीक है। तो यहाँ से आपकी वैल्यू आएगी 1.66 ओम। वाई की वैल्यू आपकी कितनी आएगी, 1.66 ओम, ठीक है। ये एक्स की वैल्यू है, ये वाई की वैल्यू है। और यहाँ से करंट जो आपका आएगा, यहाँ से करंट जो आपका आएगा ये आपका आएगा 15 divided by 7.248 plus one point six six. So this is equal to, this is equal to 1.683 ampere, ठीक है। इतना करंट आपका फ्लो करेगा इस सर्किट के अंदर। तो यहाँ से हमें इसका करंट पता चला, कितना करंट है आपका 1.683, और हमें किसके थ्रू निकालना आपका 10 ओम के थ्रू आपको करंट चाहिए। तो कैसे निकालेंगे इसका करंट डिवाइडर रूल, ये मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर के अंदर बताऊँगा क्या होता है आपका, ठीक है। <laughs> फिलहाल मैं आपका आंसर बता देता हूँ कितना आ रहा है आपका। तो आंसर आपका आएगा, आ, यहाँ से आपका जो करंट फ्लो कर रहा है इस करंट को हम बोलेंगे 1.22 एम्पियर, इतना करंट, ठीक है, अप्रोक्सीमेट है आपका ये। और इसका जब मैं स्क्वायर करूँगा इंटू टेन, तो आपकी जो पावर आपकी आएगी that is nearly equal to 15 watt. Nearly आपकी कितनी रहेगी, 15 वाट आपकी पावर रहेगी। आप इसको चेक कर सकते हो, ठीक है। आंसर मैंने आपको बता दिया है क्या क्या आपके आंसर आएंगे इस मेथड से, ठीक है। और आप डायरेक्ट भी आपका कर सकते हो I one, I two, I three, या फिर आप नोडल एनालिसिस लगा के यहाँ से आपका डायरेक्ट करंट निकाल सकते हो। ये मैंने आपको स्टार डेल्टा से आपका करके बता दिया है, ठीक है। अब देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में देखिए आपका क्या दे रहा है, एक 10 वोल्ट बैटरी, एक 10 वोल्ट की आपकी बैटरी है जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस है 1 ओम का। तो सबसे पहले तो हम बैटरी बना लेते हैं। बैटरी का मतलब आपका क्या हुआ, this is a battery, ठीक है, this is a battery. ये बैटरी आपकी कितनी वोल्ट की है, 10 वोल्ट की है, और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस गिवन है कितना आपका 1 ओम का है, ठीक है। आगे is connected across a non linear load. मान लीजिए नॉन लीनियर लोड है, नॉन लीनियर लोड का मतलब आपका क्या होगा, जिसकी वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स लीनियर नहीं होती, और गिवन भी है आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, whose VI characteristics is given by VI, uh, 7i plus V square plus 2V, ठीक है। नॉन लीनियर का मतलब हम समझ सकते हैं जो आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होते हैं जैसे आपके ट्रांजिस्टर या डायोड वगैरह, वो आपके कौन सी कैटेगरी में आते हैं, नॉन, नॉन लीनियर लोड की कैटेगरी में आपके आते हैं, ठीक है। तो इसको कनेक्ट किया गया इस तरीके से, तो यहाँ पे आपका कोई भी लोड है, this is the non linear load, ये आपका कौन सा लोड है, नॉन लीनियर लोड है, ठीक है। देखो तीन तरीके के आपके लोड <clears throat> हम रिप्रेजेंट करते हैं। एक तो आपका सिंपल इस तरीके से हम लोड को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ये तो आपका हो गया लीनियर लोड, कौन सा लोड है आपका, लीनियर लोड है, ठीक है। एक आपका होता है वेरिएबल लोड, तो वेरिएबल लोड को हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, this is variable load. ये आपका क्या होता है, वेरिएबल लोड। आप सिंबल हमेशा याद रखिएगा, इसको वेरिएबल लोड बोलते हैं। और एक आपका कुछ इस तरीके से भी दे सकते हैं भाई, ठीक है, इस तरीके से, यहां से ऐसे, तो इसको बोलते हैं आपका कौन सा लोड होगा, नॉन लीनियर लोड आपका, ठीक है। अगर आपका डायग्राम में कहीं नजर आए तो आप उसको बता सकते हो कि कौन सा लोड आपका कनेक्टेड है। तो यहां पे आप समझ लीजिए ये वाला लोड आपका कनेक्टेड है, it is like this, ठीक है, ये आपका इस तरीके से है। अब यहाँ पे इस लोड के अक्रॉस जब करंट फ्लो करेगा, अब सर करंट तो आपका फ्लो करेगा इसमें, यहां से आपका कुछ करंट आपका जाएगा, से this current is I, तो करंट जब आपका जाएगा यहां से आपका क्या प्रोड्यूस करेगा, कुछ वोल्टेज ड्रॉप प्रोड्यूस करेगा। तो इसके अक्रॉस मान लीजिए कुछ वोल्टेज ड्रॉप हो गया, कौन सा, वी, कौन सा ड्रॉप हो गया आपका, वी। तो यहां से हम इसके हिसाब से अब लूप आपका लगाएंगे तो क्या निकल के आएगा यहां से, यहां से हम कह सकते हैं भाई यहां से प्लस का वी है, we plus, और यहां से जब करंट जाएगा तो इसके अक्रॉस ड्रॉप करेगा वन इंटू आई, और माइनस का टेन है, दूसरी तरफ जाके आपका क्या हो जाएगा, प्लस का ten. So this is equation first. यहां से आपकी पहली इक्वेशन आएगी V plus I, this is equal to ten. इन दोनों का सम आपका कितना है, टेन है आपका। पहली इक्वेशन तो आपकी ये आएगी। अब दूसरी इक्वेशन आपकी क्या गिवन है, यहाँ पे गिवन है कि भाई जो सेवन आई है ये आपका किसके बराबर है, V square plus two V के बराबर है, ठीक है। इसको जब हम इसके अंदर आपका पुट करेंगे, यानी कि पहले वाले इक्वेशन के अंदर, तो आपका क्या आएगा, यहां से आई की वैल्यू हम निकाल सकते हैं, I it is equal to V square divided by seven plus two V divided by seven, ठीक है। इसको हम इसके अंदर आपका पुट करेंगे तो यहां से आपका क्या आएगा, V square by seven plus V plus two V divided by seven, this is equal to ten. और यहां से आपका क्या आएगा, यहाँ से सेवन we plus two तो आपका कितना हो जाएगा nine V, so V square plus nine V divided by seven, दूसरी तरफ जाके आपका कितना हो जाएगा this is equal to sorry seventy S. तो इसको इस तरफ ले आइए, क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपकी फॉर्म हो जाएगी माइनस का सेवेंटी इक्वल टू जीरो, ठीक है, माइनस का सेवेंटी इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब यहाँ से आपका क्या आना चाहिए, यहाँ से आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपकी निकलेगी और उस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट कैसे निकालते हैं हम, ये भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से आपका कैसे आएगा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन कोई भी होती है, a x square plus b x plus c equal to zero. तो इसके रूट्स आपके कैसे निकल के आते हैं, मान लीजिए दो रूट्स आपके आएँगे, एक्स की दो वैल्यू आपके आएँगी, कौन कौन सी वैल्यू, बी प्लस माइनस, एक प्लस के साथ में एक माइनस के साथ में, अंडर रूट, इसको बोलते हैं डिस्क्रिमिनेंट, या फिर हम इसको लिख सकते हैं सीधा b square minus four A C divided by two A, ठीक है। ये आपके क्या निकल के आएँगे, यहाँ से रूट्स आपके निकल के आएँगे। तो यहाँ से इसी के हिसाब से अगर हम इसमें पुट करेंगे तो आपका क्या आएगा, दिस इज इक्वल टू, मान लीजिए we one की दो, दो वैल्यू आएँगे, this is equal to minus का नाइन प्लस और माइनस के साथ में अंडर रूट नाइन का स्क्वायर एट्टी वन और माइनस का फोर ए सी है, माइनस का फोर ए, ए की वैल्यू कितनी है वन और इसकी वैल्यू कितनी है सी की वैल्यू माइनस का सेवेंटी, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, डिवाइडेड बाई आपका क्या है टू टाइम्स ए, तो टू आपका ए की वैल्यू कितनी है वन है आपकी। तो इसको सोल्व करेंगे आपकी वैल्यू किसकी आ जाएगी, वी की वैल्यू कितनी आएगी एट्टी वन, यहाँ से seventy into four two eighty, two eighty plus three sixty one, और थ्री सिक्सटी वन का जो आपका अंडर रूट होता है वो आपका नाइनटीन आपका होता है, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्या आ जाएगा माइनस का nine plus minus nineteen divided by two, so this is equal to, जब नाइनटीन के अंदर से आपका माइनस के अंदर तो आपकी वोल्टेज है नहीं, यहाँ से माइनस के अंदर आपका करेंगे तो माइनस के अंदर वोल्टेज नहीं आएगी, यहाँ से आपका टेन बचेगा, ten divided by two this is equal to five volt, ठीक है। आपका कितना आपका आएगा फाइव वोल्ट आपका आ जाएगा। तो पहले इक्वेशन के अंदर आपका पुट करेंगे, आई की वैल्यू भी आपकी आ जाएगी कितनी फाइव एम्पियर, सॉरी, ठीक है। तो आपका करंट का आंसर, आ, आपका आंसर कितना आएगा फाइव एम्पियर। तो ये था आपका इस क्वेश्चन के अंदर। अब देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन भी आपका नॉन लीनियर नेट आपका लोड का है। तो यहाँ पे आपका क्या गिवन है, एक थ्री वोल्ट डीसी सप्लाई, एक तीन वोल्ट की डीसी सप्लाई है। तो पहले आपकी थ्री वोल्ट की डीसी सप्लाई आपकी बना लेते हैं, दिस इज थ्री वोल्ट, ठीक है। अब आगे with an internal resistance of two ohm, यानी कि इसका इंटरनल जो रेजिस्टेंस है ये गिवन है आपका कितना है टू ओम का है, ठीक है। अब इसके बाद में supply is a passive, passive का मतलब जो आपका क्या होता है जिसकी खुद की कोई एनर्जी नहीं होती, ठीक है, तो उसको हम यहाँ से सप्लाई दे रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका सप्लाई कर रहा है किसी नॉन लीनियर नोड को, लोड को, ठीक है, वी नॉन लीनियर लोड को, तो ये आपका नॉन लीनियर लोड आपका हो गया, ठीक है। अब यहाँ से कैरेक्टराइज बाय रिलेशन, इसके अंदर आपका रिलेशन गिवन है ये वाला कि नो लोड, जो नॉन लीनियर रजिस्टर है इसके अक्रॉस जो आपका वोल्टेज है V no load, this is equal to I square no load. अब आगे the power dissipated in the non linear, इसके अंदर आपको पावर कितने डिसिपेट होगी ये आपको निकालना है, ठीक है।
तो मान लीजिए भाई यहाँ पे नॉन लीनियर है तो इसको सप्लाई जो मिल रही है ये आपकी मिल रही है आई नो लोड, ठीक है। आपकी सप्लाई क्या मिल रही है, सॉरी नो लोड नहीं है, नॉन लीनियर है, नॉन लीनियर करंट है आपका, नॉन लीनियर लोड के लिए करंट है आपका। तो यहाँ पे नॉन लीनियर लोड का करंट आपने बताया आई है और नॉन लीनियर लोड की जो वोल्टेज है वो है आपकी वी एन एल, ठीक है। तो यहाँ से <clears throat> अब आपका इक्वेशन लूप आपसे आपका क्या आएगा, सो this is plus और ये माइनस है क्योंकि पैसिव है आपका। पैसिव का मतलब ऐसे ही जैसे रेजिस्टेंस आपका होता है जिसकी खुद की कोई एनर्जी नहीं होती, एक्टिव वो होता है जो सप्लाई करता है एनर्जी को, पैसिव वो होता है जो एनर्जी को ले लेता है। तो यहाँ से आपका क्या है, सबसे पहले आपका क्या आएगा, V no load plus two I no load, this is equal to three. ये आपका किसके बराबर है, थ्री के बराबर है, ठीक है। अब यहाँ से आपको वी नो लोड की वैल्यू गिवन है आई स्क्वायर नो लोड, तो इसको लिखेंगे I square, sorry I square of non linear plus two I of non linear minus का थ्री इक्वल टू जीरो, ये आपका आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आपको पता है भाई इसके फैक्टर भी बनाने पड़ते हैं, या तो हम, मैंने आपको बताया एक तरीका तो आपका जो इससे पहले वाले क्वेश्चन में आपके जो रूट्स बना के बताए थे वैसे भी कर सकते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व, और अदरवाइज हम अगर आपके फैक्टर पॉसिबल हैं, ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ना पड़े तो फैक्टर से आपका डायरेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपका आई स्क्वायर नो लोड कैसे बनते हैं आपके फैक्टर, कि इसका जो यहाँ पे फैक्टर बनेंगे वो इस तरीके से बनने चाहिए कि उनका जो प्रोडक्ट है वो आपका क्या होना चाहिए, one into minus three minus three आपका आना चाहिए। यहाँ पे माइनस थ्री है और यहाँ पे आपका क्या है, वन है, तो माइनस थ्री आपका प्रोडक्ट आना चाहिए। तो इसका प्रोडक्ट पॉसिबल है आपका कैसे, plus three I N L हम लिख सकते हैं three I N L minus one I N L, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हैं, माइनस का थ्री इक्वल टू जीरो। तो इस तरीके से आपके क्या बन जाएंगे, फैक्टर आपके बन जाएंगे। कैसे, अब यहां से इन दोनों में से आपका क्या है, I N L आपका कॉमन है, तो यहां से आपका क्या आ जाएगा, I N L plus three, ठीक है। और यहां से आपका क्या है, माइनस का वन आपका अगर निकाल लें तो I N L plus three आपका बचेगा, this is equal to zero. तो यहां से I N L plus three आपका कॉमन है, अंदर आपका क्या बचा, यहां से हम इसको लिख सकते हैं भाई I N L plus three into आपका क्या बचा दूसरा I N L minus one, ये आपका बच जाएगा, this is equal to क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहां से I N L की दो वैल्यू आ जाएंगी, नॉन लीनियर करंट की दो वैल्यू है, एक तो माइनस का थ्री और दूसरी आपकी क्या है, और आपका क्या हो जाएगा वन। अब माइनस थ्री आपकी पॉसिबल नहीं है, क्यों पॉसिबल नहीं है minus three ampere, minus three ampere is not possible, ठीक है। माइनस थ्री एम्पियर का मतलब आपका क्या हुआ कि यहां से जो आपका करंट आपका आ रहा है, इसका मतलब ये जो नॉन लीनियर है, रजिस्टर है आपका या कोई भी आपका एलिमेंट है, ठीक है, जो भी नॉन लीनियर, हाँ रेजिस्टेंस गिवन है, नॉन लीनियर रेजिस्टेंस अगर आपका गिवन है तो ये रेजिस्टेंस जो होगा ये कभी भी आपका वापस सप्लाई नहीं कर सकता है, क्योंकि गिवन है आपका क्या है, पैसिव है। So minus three ampere is not possible, या फिर हम कह सकते हैं is rejected, ठीक है, is rejected. Not possible की जगह क्या कर सकते हैं आपका rejected, because, because it is given, it is given that that non linear resistance is passive in nature. Non linear जो आपका रेजिस्टेंस है ये आपका कौन से नेचर का है, Is passive in nature. अगर एक्टिव होता तो आपका पॉसिबल होता। Is passive in nature, ये आपका क्या गिवन है, पैसिव नेचर का आपका, ये आपका गिवन है, ठीक है। तो यहां से आपका क्या हो जाएगा, यहां से आपका लिख सकते हैं भाई, so I N L it is equal to आपका कितना एम्पियर आएगा, वन एम्पियर आपका पॉसिबल है। और वन एम्पियर अगर आपका पॉसिबल है तो आपको पता है पावर आपकी क्या होगी, so P of non linear this is equal to V of non linear into I of non linear, ठीक है। और we of non linear आपकी क्या है, आई स्क्वायर एन एल है, so this is I cube N L, non linear का आपका करंट, तो इसका वन का क्यूब आपका कितना हो जाएगा, this is equal to one watt. तो कितनी पावर आपकी ये क्या करेगा, डिसिपेट होगी यहाँ पे नॉन लीनियर रेजिस्टेंस के अंदर, आपका आंसर क्या आ जाएगा, ए, ठीक है। तो ये था आपका इस क्वेश्चन में और इस लेक्चर के अंदर। अब आपका नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लोग करंट डिवाइडर रूल पढ़ेंगे और उससे रिलेटेड आपके कुछ न्यूमेरिकल देखेंगे, और फिर आपका देख, नेक्स्ट आपका यूनिट आपका पढ़ेंगे, उसके बाद में आपकी कौन सी नेटवर्क थ्योरम्स, ठीक है। तब तक के लिए thank you, thank you so much.